पृथ्वी पर सबसे आश्चर्यजनक और रोमांचक समुद्री तटों में आपका स्वागत है। इस शानदार यात्रा पर हमारे साथ आइए। समुद्र तट एक फ्रेंच पोलिनेशिया का Bora Bora फ्रेंच पोलिनेशिया के Bora Bora में हमारी यात्रा शुरू होती है। अपने भव्य पानी के ऊपर बने बंगलों और भव्य लैगून के लिए जाना जाता है। Bora Bora द्वीप, जो फ्रेंच पोलिनेशिया में है, अपने शानदार समुद्र तटों, फिरोजा पानी और पानी के ऊपर बने विला के लिए प्रसिद्ध है, जो बेजोड़ विलासिता और अद्भुत दृश्य प्रदान करते हैं। मतिरा समुद्र तट प्राथमिक समुद्र तट बर्फसफेद रेत का एक बेदाग विस्तार है जो तैराकी और धूप सेंकने के लिए आदर्श है। इस सुंदर स्थान में एक समृद्ध पानी के नीचे का पारिस्थितिकी तंत्र भी है, जो इसे स्नॉर्कलिंग और स्कूबा डाइविंग के शौकीनों के लिए एक पसंदीदा स्थान बनाता है। हनीमून मनाने वालों और उष्णकटिबंधीय स्वर्ग की तलाश करने वाले पर्यटकों के लिए Bora Bora की प्राकृतिक सुंदरता और शांतिपूर्ण माहौल इसे एक आदर्श स्थान बनाता है। समुद्र तट दो। Maldives समुद्र तट अनंत सफेद रेत वाले समुद्र तटों और भव्य रिसोर्ट्स वाला एक स्वर्ग Maldives है। Maldives अपने आश्चर्यजनक समुद्र तटों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है, जिसमें महीन सफेद रेत शामिल है जो हिंद महासागर के नीले समुद्र के साथ अनिश्चित काल तक फैली हुई है। एक हजार से अधिक मूंगा द्वीपों के साथ Maldives समुद्र तट प्रेमियों के लिए दूरस्थ चित्र परिपूर्ण तटरेखा की खोज करने का एक दुर्लभ अवसर प्रस्तुत करता है, जिनमें से प्रत्येक का अपना आकर्षण है। Maldives के समुद्र तट अपने पानी के लिए प्रसिद्ध हैं, जो बहुत पारदर्शी हैं, जो उन्हें सुंदर मूंगा चट्टानों और प्रचुर मात्रा में समुद्री जीवन की खोज करने के लिए उत्सुक स्नॉर्कलिंग और गोताखोरी प्रेमियों के लिए एकदम सही बनाते हैं। Maldives के कई होटल और रिसोर्ट पानी के ऊपर बने बंगले प्रदान करते हैं, जो शांत लैगून तक सीधी पहुंच प्रदान करते हैं, जिससे मेहमान अपने आवास से बाहर निकल सकते हैं और समुद्र के स्वागत योग्य आलिंगन में जा सकते हैं। समुद्र तट तीन Seychelles, जहां ग्रेनाइट चट्टानें बेदाग समुद्र तटों और प्रचुर समुद्री जीवन से मिलती हैं। Seychelles में आश्चर्यजनक समुद्र तट अपने मीलों लंबे विस्तार के लिए क्रिस्टल क्लियर नीले समुद्र और महीन सफेद रेत के लिए विश्व प्रसिद्ध हैं।
शानदार ताड़ के पेड़ों और बेदाग तटरेखाओं के बीच स्थित अपनी शानदार ग्रेनाइट चट्टान संरचनाओं के लिए प्रसिद्ध ला डिग्यू द्वीप पर एनसे सोर्स डिअर्जेंट दुनिया में सबसे प्रसिद्ध समुद्र तटों में से एक है। प्रत्येक यात्री के लिए Seychelles के समुद्र तट एक मनमोहक उष्णकटिबंधीय स्वर्ग प्रदान करते हैं, चाहे वे विश्राम, रोमांच या शानदार दृश्यों की तलाश में हों। समुद्र तट चार। Rio de Janeiro, Brazil. Rio de Janeiro प्रसिद्ध कोपाकबाना समुद्र तट और सांबा महानगर। Rio de Janeiro के समुद्र तट अपनी शानदार सुंदरता और ऊर्जावान वातावरण के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। ये बेदाग रेतीले तट, जो कोपाकबाना से इपेनेमा तक फैले हुए हैं, धूप सेंकने वालों और सर्फ करने वालों दोनों के लिए एक सपना है। रियो के समुद्र तट व्यस्त महानगर से आदर्श पलायन प्रदान करते हैं। उनकी सुनहरी रेत अटलांटिक महासागर के साफ नीले पानी तक फैली हुई है। यहाँ सभी के लिए गतिविधियाँ हैं, जिनमें समुद्र तट पर वॉलीबॉल खेल और समुद्र तट की छतरी के नीचे आराम करना शामिल है। Rio de Janeiro के समुद्र तट एक जीवंत समुद्र तट संस्कृति का भी घर हैं। बाराकास नामक समुद्र तट बार वहां पाए जा सकते हैं, जो आनंददायक माहौल में स्वादिष्ट स्ट्रीट फूड, ताज़ा कैपिरिन्हा और उष्णकटिबंधीय फल प्रदान करते हैं, जो वास्तव में ब्राजील के सार को दर्शाते हैं। समुद्र तट संख्या पाँच। Bali Indonesia. बाली सर्फ करने वालों के लिए स्वर्ग और एक समृद्ध सांस्कृतिक वातावरण का मिश्रण है। Bali Indonesia के भव्य समुद्र तट प्रसिद्ध हैं। कल्पना कीजिए कि आप अपने सामने नीली लहरों के साथ सुंदर सुनहरी रेत की लंबाई पर आराम कर रहे हैं। बाली के समुद्र तट कुटा समुद्र तट के ऊर्जावान और उत्साहपूर्ण वातावरण से लेकर जो सर्फ करने वालों के लिए अच्छा है, नुसा दुआ समुद्र तट के शांतिपूर्ण और पृथक तटों तक जो विश्राम के लिए उपयुक्त हैं, विविध प्रकार के अनुभव प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त आप आश्चर्यजनक चट्टानों और सूर्यास्त के साथ एक छिपे हुए रत्न बलांगन समुद्र तट की खोज कर सकते हैं। वास्तव में अनोखे अनुभव के लिए एमेड के काले रेत वाले समुद्र तटों पर जाएं, जहां आप रंगीन मूंगा चट्टानों के बीच स्नोर्कल या गोता लगा सकते हैं। अंत में प्रसिद्ध उलुवातु समुद्र तट को न छोड़े, जहां आप टूटती लहरों की आवाज लेते हुए चट्टान पर स्थित प्राचीन मंदिर की प्रशंसा कर सकते हैं।
Santorini ग्रीस का समुद्र तट नंबर छः। जहां रोमांस, भव्य सूर्यास्त और ग्रीक आकर्षण का संगम होता है, वह Santorini है। Santorini द्वीप अपने प्राचीन पानी और मनमोहक दृश्यों के साथ अपने भव्य समुद्र तटों के लिए प्रसिद्ध है। रेड बीच अपनी विशिष्ट लाल ज्वालामुखीय चट्टानों और क्रिस्टल स्पष्ट फिरोजा लहरों के साथ एक ऐसा समुद्र तट है जिसे आपको बस अवश्य देखना चाहिए। कामारी समुद्र तट, जिसमें काली रेत है और जो कैफे और समुद्र तट बार से घिरा हुआ है, एक और लोकप्रिय विकल्प है। यदि आप अधिक शांत वातावरण चाहते हैं तो पेरिसा समुद्र तट काली रेत के विशाल विस्तार और शांत वातावरण के साथ जाने का स्थान है। आप समुद्र तट की छतरियों की छाया में आराम कर सकते हैं और वलिचडा समुद्र तट पर एक अनोखा अनुभव प्राप्त कर सकते हैं, जहां सफेद चट्टानें चंद्रमा की सतह से मिलती जुलती हैं। अंतिम लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रसिद्ध अमौदी खाड़ी को न छोड़े। यह एक छोटा सा सुंदर मछली पकड़ने वाला गांव है, जिसमें समुद्र के किनारे सुंदर शराब खाने और एक गुप्त स्नान क्षेत्र है। थाईलैंड के फीफी द्वीप पर समुद्र तट सात। फीफी द्वीप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आश्चर्यजनक चट्टानों और एक समृद्ध समुद्री वातावरण के साथ एक स्वर्ग है। अंडमान सागर में स्थित फीफी द्वीप में थाईलैंड के कुछ सबसे खूबसूरत समुद्र तट हैं, जिनमें फिरोजा पानी और सफेद रेत है जो रेशम की तरह चिकनी लगती है। सबसे प्रसिद्ध समुद्र तटों में से एक माया खाड़ी अपनी छिपी हुई सुंदरता और हरे भरे वातावरण से आगंतुकों को मंत्रमुग्ध कर देती है, जिससे यह आराम और नवीनीकरण के लिए आदर्श स्थान बन जाता है। लॉन्ग बीच में हलचल भरा माहौल है, जहां आप बीच वॉलीबॉल खेल सकते हैं, स्नॉर्कलिंग कर सकते हैं या बस आराम कर सकते हैं और ठंडे नारियल पेय का आनंद लेते हुए सूरज का आनंद ले सकते हैं। लो दलुम खाड़ी एक एकांत समुद्रतटीय वातावरण प्रदान करती है, जिसमें हल्की लहरें और आसपास की चट्टानों का मनोरम दृश्य है, जो शांतिपूर्ण पलायन की तलाश कर रहे लोगों के लिए आराम करने और सूर्यास्त का आनंद लेने के लिए एक उत्कृष्ट वातावरण प्रदान करता। समुद्र तट आठ, मेक्सिको की टुलम प्राचीन विरासत और पर्यावरण अनुकूल तटीय आनंद टुलम में टकराते हैं। टुलम के समुद्र तट एक उष्णकटिबंधीय स्वर्ग की तरह हैं। उनकी खस्ता सफेद रेत और क्रिस्टल स्पष्ट फिरोजा पानी एक सुरमय और शांत वातावरण बनाते हैं।
तुलम के समुद्र तट अपने रमणीय दृश्यों के लिए जाने जाते हैं और लहराते ताड़ के पेड़ों से घिरे हुए हैं, जो आपको शांति और विश्राम का एहसास कराते हैं। तुलम के समुद्र तट प्राकृतिक सुंदरता और प्राचीन माया खंडहरों का एक अनूठा मिश्रण पेश करते हैं, जो आपको क्षेत्र के समृद्ध इतिहास की खोज करते हुए सूरज का आनंद लेने की अनुमति देता है। आप विभिन्न जल गतिविधियों का आनंद ले सकते हैं, जैसे स्नॉर्कलिंग, पैडल बोर्डिंग या बस गर्म कैरेबियन सागर में ताज़ा स्नान करना। जैसे ही सूरज डूबता है, तुलुम के समुद्र तट जीवंत रंगों से जीवंत हो जाते हैं, जिससे यह आराम करने और लुभावने सूर्यास्त देखने के लिए एक आदर्श स्थान बन जाता है, जो आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। समुद्र तट नौ। Fiji एक देश जो अपने मैत्रीपूर्ण निवासियों और सुंदर समुद्री जीवन के लिए प्रसिद्ध है। Fiji के समुद्र तट शांति और प्राकृतिक सुंदरता का आश्रय प्रदान करते हैं, जहां उनका फिरोजा समुद्र शुद्ध सफेद रेत पर धीरे धीरे लहराता है। ताड़रेखा वाले समुद्र तट विश्राम और धूप सेंकने के लिए आदर्श स्थान प्रदान करते हैं, जबकि नारियल के पेड़ों के माध्यम से समुद्र की नरम हवा सरसराती है। Fiji के समुद्र तट किसी भी स्वाद के लिए विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करते हैं, चाहे आप एकांत की तलाश में हो या एक व्यस्त समुद्र तट पार्टी वातावरण की तलाश में हो। ये विकल्प एकांत खाड़ियों से लेकर सुनहरी रेत की विस्तृत लंबाई तक हैं। स्नॉर्कलर्स और गोताखोरी के शौकीनों के लिए Fiji के समुद्र तटों के गर्म पानी में गोता लगाना और रंगीन मूंगा चट्टानों और विविध समुद्री जीवन के साथ जीवंत पानी के नीचे की दुनिया ढूंढना समान रूप से एक स्वर्ग है। समुद्र तट दस इटली का अमाल्फी तट, जहां उबड़खाबड़ समुद्र तट इतालवी सुंदरता से मिलता है। अमाल्फी तट, जो समुद्र तट के एक आश्चर्यजनक विस्तार के साथ बसा हुआ है, फिरोजा पानी के साथ कई लुभावने समुद्र तटों का घर है, जो समुद्र तट पर जाने वालों के लिए बेहद आकर्षक हैं। अमाल्फी तट के आसपास के समुद्र तट हर तरह के समुद्र तट पर जाने वालों के लिए कुछ न कुछ प्रदान करते हैं। अपनी चमकदार छतरियों और आकर्षक समुद्र तटीय माहौल के साथ पोसिटानो में प्रसिद्ध स्पिगिया ग्रांडे से लेकर शांति का एक छिपा हुआ नखलिस्तान देने वाले शांत फोर्निलो समुद्र तट तक। आप अतरानी समुद्र तट की सुरमय सेटिंग और इसके चारों ओर से घिरे आकर्षक शहर के शानदार दृश्यों से मंत्रमुग्ध हो जाएंगे जब आप इसकी कंकड़दार तटरेखा का पता लगाएंगे।
आप एक विशिष्ट समुद्र तट अनुभव के लिए मरीना डी विएट्री में काले रेत के समुद्र तट पर सूरज को भिगो सकते हैं और रंगीन भूमध्य सागर के खिलाफ गहरे रेत के मिश्रण से मंत्रमुग्ध हो सकते हैं। समुद्र तट ग्यारह ग्रीस का मायकोनोस, जहां ग्रीक कहानियां जीवंत हो उठती हैं और पार्टी कभी खत्म नहीं होती। जहां तक नजर जाती है वहां तक फैली अपनी बेदाग सफेद रेत और फिरोजा पानी के साथ मायकोनोस पूरे ग्रीस में सबसे आश्चर्यजनक समुद्र तटों में से कुछ का घर है। हर प्रकार के यात्री को मायकोनोस पर उत्तम समुद्र तट का अनुभव मिल सकता है, जिसमें ऊर्जावान और लोकप्रिय पैराडाइज बीच से लेकर, जो अपने जंगली समुद्र तट क्लबों और पार्टियों के लिए प्रसिद्ध है, शांत और शांत एगियोस सोस्टिस समुद्र तट तक के विकल्प हैं। अपने जीवंत माहौल, समुद्र तट बार और जेट स्कीइंग और स्नॉर्कलिंग जैसे जल खेलों के लिए प्रसिद्ध सुपर पैराडाइज बीच को नज़रअंदाज करना असंभव है। यह भूमध्य सागर में आराम और धूप सेंकने के लिए आदर्श स्थान है। ओर्नोस बीच उन लोगों के लिए एक उत्कृष्ट विकल्प है जो अपने शांत, उथले समुद्र और समुद्र तट के सामने कैफे के कारण अधिक आरामदेह और परिवार के अनुकूल समुद्र तट की तलाश कर रहे हैं। समुद्र तट बारह तंजानिया का ज़ांज़ीबार। इतिहास, मसालों और बेदाग समुद्र तटों का एक स्थान ज़ांज़ीबार है। Zanzibar Tanzania के तट से दूर एक द्वीप है, जिसमें किलोमीटर तक बेदाग सफेद रेत के समुद्र तट हैं, जो एक सुंदर उष्णकटिबंधीय आश्रय प्रदान करते हैं। आप ज़ांज़ीबार के फिरोजा, क्रिस्टल स्पष्ट समुद्रों में तैराकी, स्नॉर्कलिंग और गोता लगाकर ज्वलंत मूंगा चट्टानों का पता लगा सकते हैं और विभिन्न प्रकार के समुद्री जीवन के संपर्क में आ सकते हैं। जब आप समुद्र तटों पर टहलेंगे तो हिंद महासागर के शानदार सूर्यास्त के दृश्य आपका ध्यान खींच लेंगे, जिससे वास्तव में मनमोहक और रोमांटिक माहौल बनेगा। काइटबोर्डिंग, कायाकिंग और नौकायन ज़ांज़ीबार के समुद्र तटों पर उपलब्ध जल खेलों में से कुछ हैं, जो समुद्र तट प्रेमियों को एक रोमांचक और साहसिक अनुभव की गारंटी देते हैं। समुद्र तट तेरह। ऑस्ट्रेलिया में Whitehaven Beach. Whitehaven Beach में दुनिया का सबसे शुद्ध नीला पानी और सबसे सफेद रेत है। क्वींसलैंड, ऑस्ट्रेलिया के तट पर व्हिटसंडे द्वीप पर व्हाइटहेवन बीच एक लुभावनी शरणस्थली है, जो लगभग सात किलोमीटर बेदाग सफेद सिलिका रेत से अलग है। व्हाइटहेवन बीच का फिरोजा पानी तैराकी, स्नॉर्कलिंग और गर्म ऑस्ट्रेलियाई सूरज में आराम करने के लिए आदर्श है।
व्हाइटहेवन बीच की रेत में एक विशेष संरचना होती है जो इसे गर्मी बरकरार रखने से रोकती है, जिससे सबसे गर्म दिनों में भी इस पर चलना सुखद हो जाता है। यह खूबसूरत समुद्र तट निकटवर्ती हिल इनलेट का अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है, जहां ज्वार रंगों का एक आश्चर्यजनक मिश्रण बनाता है और हरे भरे उष्णकटिबंधीय जंगलों से घिरा हुआ है। समुद्र तट चौदह। वाइकीकी समुद्र तट हवाई। वाइकीकी बीच पृष्ठभूमि के रूप में डायमंड हेड के साथ एक प्रसिद्ध सर्फिंग स्थान है। होनोलुलु का वाइकीकी समुद्र तट समुद्र तट सूरज और चमकदार पानी का एक उष्णकटिबंधीय स्वर्ग है। यह प्रसिद्ध समुद्र तट प्रसिद्ध डायमंड हेड पृष्ठभूमि के साथ अवकाश और मनोरंजन के लिए एक चित्रप्रपूर्ण वातावरण प्रदान करता है। वाइकीकी समुद्र तट जो एक जीवंत माहौल का दावा करता है, गतिविधियों का एक केंद्र है। समुद्र तटों पर सर्फिंग निर्देश से लेकर बीच वॉलीबॉल तक लगातार कुछ न कुछ आकर्षक होता रहता है। इसके अतिरिक्त आप समुद्र तट के सैरगाह पर इत्मीनान से टहल सकते हैं, जो दुकानों, भोजनालयों और मनमोहक समुद्र के दृश्यों से घिरा हुआ है। वाइकीकी समुद्र तट अपनी शांत लहरों के लिए प्रसिद्ध है, जो इसे शुरुआती लोगों या पैडल बोर्डिंग को आजमाने में रुचि रखने वालों के लिए एक शानदार जगह बनाती है। सभी कौशल स्तरों के लोग गर्म, आमंत्रित समुद्र के कारण लहरों की सवारी का अनुभव करने के लिए इस उष्णकटिबंधीय अभयारण्य में झुंड में आते हैं। समुद्र तट पंद्रह। कनाडा का Tofino कनाडा के पश्चिमी तट पर Tofino नामक एक छिपा हुआ खजाना है, जहां महान आउटडोर विश्व स्तरीय सर्फिंग से मिलता है। Tofino खूबसूरत समुद्र तटों से संपन्न है, जो इसके चट्टानी समुद्र तट तक फैला हुआ है और एकांत और प्राकृतिक सुंदरता का आदर्श संतुलन प्रदान करता है। Tofino के समुद्र तट अपनी बेदाग रेतीली तटरेखा और शानदार समुद्री दृश्यों के साथ हर किसी को कुछ न कुछ प्रदान करते हैं, चाहे आप प्रकृति प्रेमी हों, सर्फर हों या बस आराम करने की कोशिश कर रहे हों। अपने विशाल रेतीले रेत, टकराती हुई लहरों और मनमोहक सूर्यास्त के साथ प्रसिद्ध विस्तृत समुद्र तट अवश्य देखने लायक है। एक और खजाना चेस्टरमैन बीच है, जो अपने आश्चर्यजनक दृश्यों, शांत लहरों और कम ज्वार के दौरान समुद्र तट पर टहलते समय समुद्री शेर या ईगल जैसे वन्यजीवन को देखने की संभावना के लिए प्रसिद्ध है। हमारे अविश्वसनीय ग्रह की अधिक रोमांचक खोजों के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।